Hello student, welcome to study of commerce. पिछले कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, इसलिए मैं आपके लिए वीडियोस और अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। फिर भी आज मैं कोशिश कर रही हूँ। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे की और वीडियोस देखने के लिए। तो जैसा कि मैंने अपने चैनल पे एक प्लेलिस्ट बना रखी है class 11 के लिए, जिसमें एक प्लेलिस्ट है Statistics For Economics की, जिसमें अभी तक हम चैप्टर 7 डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, उसमें हम अभी तक चैप्टर 7 डिस्कस कर चुके हैं और आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका चैप्टर 8। ठीक है, चैप्टर 8 आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके पहले हमने कोरिलेशन चैप्टर डिस्कस किया था। तो चैप्टर 1 से 7 तक मैं पूरा कंप्लीट कर चुकी हूँ, उसको आप देख लीजिएगा। तो इस सीरीज़ में हम केवल ncert बुक को डिस्कस करते हैं, उसमें जो चीज़ें लिखी होती हैं सिर्फ उनको हम समझने की कोशिश करते हैं, एक्स्ट्रा और कुछ चीज़ें जानने की कोशिश नहीं करते। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो चैप्टर 8 है वो क्या है, Index number. तो सबसे पहले हम Index number का मतलब समझने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि Index number के लिए हमारे पास दो वेरिएबल्स होते हैं और दो वेरिएबल्स के बीच में कुछ समय के बाद या किसी सिचुएशन के बाद क्या चेंजेस आ रहा है वही आइडेंटिफाई करते हैं हम Index number की मदद से। एक एग्जाम्पल की मदद से और आपको अच्छे से समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल कोई चीज़ आज आपको, सॉरी आज नहीं, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास दो ईयर दिए हुए हैं, एक आपका 2002 है और एक आपका 2021 है। ठीक है, तो एक 2002 की बात हो रही है और एक दो हज़ार बाईस इक्कीस की बात हो रही है। तो कोई सामान आपको 2002 में मिल रहा था 10 रुपए का, आज वो सामान आपको कितने में मिल रहा है, 50 रुपए का। ठीक है, जो सामान दस, 2002 में 10 रुपए का था, आज वो सामान आपको 50 रुपए में मिल रहा है। ठीक है, तो यही जो कुछ समय के बाद इसमें चेंजेस आ रहा है, इसी को फाइंड आउट या कैलकुलेट करने के लिए हम Index number का यूज करते हैं। तो बेसिकली Index number हमें बताता है कि किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे जाके या किसी सिचुएशन के बाद दो वेरिएबल्स के बीच में क्या चेंजेस आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे 10 के बाद कीमत इसकी 50 हो गई है, यानी 40 रुपए का चेंज आ रहा है, तो वही 40 रुपए क्या है, इसका Index number है। तो आई होप आपको Index number का मतलब अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम बुक की भी डिफिनीशन देख लेते हैं। ये तो आपका Introduction है, तो Introduction हम नहीं पढ़ेंगे, हम सीधे डिफिनीशन पे चलते हैं। तो पहला पॉइंट हमारा क्या है, व्हाट इज Index number. तो Index number की बात करें तो बेसिकली इंडेक्स, Index number आपका एक स्टैटिस्टिकल डिवाइस होता है या स्टैटिस्टिकल टूल होता है जिससे हम मेजर करते हैं चेंजेस। ठीक है, जिससे हम चेंजेस को या परिवर्तन को मेजर करते हैं in the magnitude of a group of a related variables. ठीक है, तो दो रिलेटेड वेरिएबल्स के बीच में क्या चेंजेस आ रहे हैं उसको मेजर करने के लिए हम एक स्टैटिस्टिकल टूल का यूज करते हैं जो कि क्या है, Index number है। ठीक है, It represents the general trend of diverging ratios from which it is calculated. It is the measure of the average change. तो ये हमारे मेजर का एवरेज चेंज है in a group of related variables over two different situation. तो दो अलग अलग सिचुएशन या दो अलग अलग टाइम पे जाकर के दो वेरिएबल्स के बीच में जो चेंजेस आ रहे हैं उन्हीं को मेजर करते हैं Index Number की मदद से। चलिए आगे देखते हैं। The comparison may be between like categories. तो कैटेगरी में भी कंपैरिजन हो सकता है, जैसे पर्सन या स्कूल या hospital. An index number also measures changes in the value of the variables. तो वैल्यू में भी चेंजेस को मेजर करता है, जैसे prices of a specified list, commodities, volume of a production. ठीक है, तो प्राइस में और वॉल्यूम में प्रोडक्शन के इन सबको भी मेजर करता है चेंजेस को in different sectors of an industry. ठीक है, production of a various agriculture crops, cost of living. तो प्रोडक्शन में क्या चेंजेस आ रहा है, ये सारी चीज़ों को हम Index Number की मदद से मेजर करते हैं। ठीक है, चलिए आगे समझते हैं। Conventionally index numbers are express in terms of percentage. तो हम Index Number को कन्वेंशनली परसेंटेज के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। ठीक है, of the two periods the period with which the comparison is to be made is known as base period. तो जिस पीरियड से हम कंपेयर कर रहे हैं वो हमारा बेस पीरियड होता है और the value in the base period is given the index number 100। If you want to know how much the price has changed in 2005 from the level in 1990, then 1990 becomes the base. ठीक है, तो फॉर एग्जांपल हमारे पास दो साल दिए हुए हैं, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था कि हमारे पास 2002 दिया हुआ है और 2021 दिया हुआ है। ठीक है, तो जो 2002 की वैल्यू है वो हमारी बेस पीरियड है। ठीक है, और जो 2021 की वैल्यू है वो हमारी करंट पीरियड है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Then 1990 becomes the base. तो 1990 हमारा बेस है। The index number of any period is in proportion with it. Thus, an index number of 250 indicates that the value is two and a half times that of the base period. ठीक है, आगे देखते हैं। Price index numbers measures the permit comparison of the prices of a certain goods. तो हमारे दो तरह के Index Number होते हैं, एक आपका Price Index Number होता है, दूसरा आपका क्वांटिटी Index Number होता है। तो Price Index Number के नाम से ही क्लियर है कि इसमें हम कंपेयर करते हैं दो चीज़ों की प्राइसेस को। ठीक है, दो सामानों की या दो गुड्स की प्राइसेस में क्या चेंजेस आ रहा है उसको हम कंपेयर करते हैं। और क्वांटिटी Index Number में हम उनकी क्वांटिटी को मेजर करते हैं, physical volume of production, construction और एम्प्लॉयमेंट। ठीक है, through price index numbers are more widely used. तो प्राइस इंडेक्स में नंबर्स ज़्यादा यूज होते हैं। A production index is also an important indicator of the level of the output in the economic. और जो प्रोडक्शन इंडेक्स है वो भी हमारा एक इम्पोर्टेंट इंडिकेटर होता है आउटपुट का इकोनॉमी के। ठीक है, इकोनॉमी में कितना आउटपुट आ रहा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
अब हम कंस्ट्रक्ट करने जा रहे हैं Index Number को, ठीक है। तो कैसे हम कैलकुलेट करते हैं Index Number को, इसमें हम समझेंगे। In the following section the principles of constructing an index number will be illustrated through price index number. तो हम इस एग्जाम्पल में Price Index Number को कैलकुलेट करेंगे, वो भी simple aggregative price index method से, ठीक है। तो simple aggregative price index method से हम अपने प्राइस इंडेक्स को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कमोडिटी दी हुई है A B C D. Base period हमारा क्या है, बेस पीरियड का प्राइस इधर दिया हुआ है, करंट पीरियड का प्राइस इधर दिया हुआ है और इधर हमारा परसेंटेज चेंज दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, as you observe in this example the percentage changes are different for every commodity. तो जैसा कि हम ऑब्जर्व कर रहे हैं हर एक कमोडिटी का अलग परसेंटेज चेंज है, जैसे इसका हंड्रेड है, इसका ट्वेंटी है, इसका फिफ्टी है, तो अलग अलग है, ठीक है। आगे देखते हैं, if the percentage change were the same for all four items, अगर परसेंटेज चेंज सेम होता सभी आइटम्स के लिए, a single measure would have been sufficient to describe the change. तो हम एक सिंगल मेजर निकाल करके इसको जो है इसका मेजर जो है हम कैलकुलेट कर सकते थे, वही सबको रिप्रेजेंट करता, लेकिन यहाँ पे परसेंटेज अलग अलग है हर एक कमोडिटी का। However, the percentage changes differ and reporting the percentage change for every item will be confusing. It happens when the number of commodity is large, which is common in any real market situation. A price index represent those changes by a single numerical measure. तो हम इसको न्यूमेरिकली कैलकुलेट करेंगे। There are two methods of constructing an index number. तो Index Number को कंस्ट्रक्ट करने का दो मेथड होता है। It can be computed by the aggregative method. एक आपका Aggregative Method होता है और एक आपका एवरेजिंग रिलेटिव्स मेथड होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम कौन सा यूज कर रहे हैं एग्जाम्पल में। तो अभी हम जो यूज करने जा रहे हैं वो है आपका the aggregative method. The formula for a simple aggregative price index is, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, P zero one is equal to single P one, P zero one से हम Index Number को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सिंगल पी वन यानी कि हमारा जो करंट ईयर है उसका सम और अपॉन सिग्मा पी जीरो यानी बेस ईयर का सम इंटू हंड्रेड, ठीक है, where P one and P zero indicates the price of the commodity in the current period and base period. तो पी जीरो हमारा बेस पीरियड है और पी वन हमारा करंट पीरियड है, ठीक है। Using the using the data from example one the simple aggregative price index is, तो अब हम यहाँ पे पी वन और पी जीरो को सम कर लेंगे तो फोर सिक्स फाइव थ्री हमारा पी वन हो गया और पी जीरो क्या है two five four two base period, ठीक है। तो इसको इंटू हंड्रेड कर देंगे तो हमारा जो सिंपल Index Number आएगा वो क्या आएगा वन थ्री एट पॉइंट फाइव, हम बोल सकते हैं वन थ्री नाइन, ठीक है। Here price is said to have risen by thirty eight point five percent, तो हंड्रेड परसेंट तो ये था ही, तो इसमें थर्टी एट पॉइंट फाइव परसेंट का प्राइस राइज हो रहा है, ठीक है, ओवरऑल हर एक कमोडिटी में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
Do you know that such an index is of limited use? The reason is that the unit of measurement of a prices of a various commodities are not the same. तो ये जो हमारा इंडेक्स है इसका एक लिमिटेड यूज है, क्योंकि इसका रीज़न क्या है कि हमारा जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है प्राइसेस का वो वेरियस कमोडिटी का सेम नहीं है, सबका अलग अलग है, ठीक है। It is unweighted because the relative importance of the item has not been properly reflected. तो क्योंकि हमें रिलेटिव इंपॉर्टेंस इसका प्रॉपरली रिफ्लेक्ट नहीं करता। The items are targeted as having equal importance or weight, but what happens in reality? Reality में क्या होता है? In reality, the items purchased differ in order of the importance. तो हमारे जो आइटम्स हम परचेज कर रहे हैं उनकी इम्पोर्टेंस के बेस पे उनमें डिफरेंस होता है, प्राइस भी अलग होता है, ठीक है, और चेंजेस भी अलग होते हैं। Food items occupy a large proportion of our expenditure. तो हमारा जो फूड आइटम है वो ज़्यादा हम उसमें एक्सपेंड करते हैं। In that case, an equal rise in the price of an item with large weight and that of an item with low weight will have different implications for the overall change in the price index. तो किसी का लार्ज वेट होता है, किसी का लो वेट होता है, तो डिफरेंट इम्प्लीकेशंस होते हैं हमारे ओवरऑल चेंजेस में प्राइस इंडेक्स के। So the formula for a weight aggregative price index is, अब हम वेट एग्रीगेटिव प्राइस इंडेक्स की बात करने जा रहे हैं, इसके पहले हम एग्रीगेटिव प्राइस इंडेक्स की बात कर रहे थे। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, P zero one is equal to sigma P one Q zero upon sigma P zero Q zero into hundred. तो यहाँ पे हमें क्यू जीरो भी निकालना होता है। An index number becomes a weighted index when the relative importance of item is taken care of. अब देखते हैं पी जीरो कैसे निकलता है। Here weights are quantity weights. To construct a weighted aggregative index, a well, well specified basket of commodities is taken and its worth each year is calculated. तो देखते हैं आगे हम कैसे उसका वो निकालते हैं। Calculate the weighted average price index. तो अब हम वेटेड एवरेज प्राइस इंडेक्स निकालने जा रहे हैं। यहाँ पे कमोडिटी दी ही हुई है, बेस प्राइस ईयर यानी पी जीरो हमारा ये है। उसके बाद क्या है, पीरियड क्वांटिटी, क्वांटिटी कितनी पीरियड की है ये हम देख रहे हैं। करंट प्राइस हमारा पी वन ये है, क्वांटिटी पीरियड क्वालिटी हमारी क्यू वन इधर लिखी हुई है, ठीक है। तो बेसिकली ये कैसे निकला है ये हम देखते हैं। फॉर्मूला हमें पता ही है कि P zero one is equal to sigma P one Q zero upon sigma P zero Q zero into hundred. मतलब फॉर्मूले में चेंज क्या आया है, सिर्फ ऊपर और नीचे क्यू जीरो ऐड हो गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ऐड क्या मल्टीप्लाई हुआ है। तो सबको एक साथ ऐड कर लेते हैं और इंटू हंड्रेड कर देते हैं। तो अब हमारा जो चेंजेस आ रहा है one thirty five point three answer आ रहा है, यानी थर्टी फाइव पॉइंट थ्री का हमारा चेंजेस आ रहा है। This method uses the base period quantity as weight. तो यहाँ पे हम बेस पीरियड क्वांटिटी को एज अ वेट यूज कर रहे हैं। Weighted aggregative price index using base period quantity as weight is also known as Laspeyres index price index. It provides an explanation to the question that if the expenditure on base period basket of a commodities was rupees 100, how much should be the expenditure in the current period on the same basket of the commodities? तो बेसिकली जब हमारे बास्केट में हंड्रेड रुपीज़ की कमोडिटीज़ हैं तो हम कितना उस पर एक्सपेंडिचर करेंगे करेंट पीरियड में same basket of a commodities, ठीक है। तो बेसिकली 35.3% का हमारा प्राइस राइज हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पे Q1 की बात हो रही है तो Q1 के लिए हमारा आंसर आ रहा है 132.1। तो sigma P one Q one upon sigma P zero Q zero into hundred हमने किया है तो हमारा आंसर आ रहा है 132.1, यानी कि 32.1 का हमारा चेंजेस यहाँ पे आ रहा है। अब weighted average aggregative price index using current period quantities as weights is known as Paasche's price index. तो उसको हम लेसाचीज प्राइस इंडेक्स कहते हैं, इसको पसाचीज प्राइस इंडेक्स कहते हैं। It helps in answering question that, ये हमारी हेल्प करता है एक क्वेश्चन का आंसर देने में कि जो हमारा current period basket of commodity है वो कितना कंज्यूम कर रहा है as compare to base period if we are spending rupees hundred on it, ठीक है। तो बेसिकली दोनों में अलग-अलग तरीके से हमने कैलकुलेट किया है। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है मेथड्स ऑफ एवरेजिंग रिलेटिव्स, तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो को पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे की और वीडियोस देखने के लिए। Thanks for watching.